Hello my dear, R K simple classes में आपका वेलकम. WEEKLY CURRENT AFFAIRS 10 से 17 सितंबर 2023 का, फिर वही सागर से मोती चुरा के लाए हैं हम आपके लिए। एक सप्ताह के जो इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS हैं उसको हम आपके लिए लाए हैं। वेरी इंपॉर्टेंट है इसको आपको जानना। एक सप्ताह में इतने ही CURRENT AFFAIRS नेसेसरी हैं। Let us start today's CURRENT AFFAIRS. Okay, today's CURRENT AFFAIRS, WEEKLY CURRENT AFFAIRS हम स्टार्ट कर रहे हैं। Understand? Okay, thank you. Let us start. Yes, okay. G twenty बन गया जी ट्वेंटी वन। आपने देखा है कि अभी हमारे नई दिल्ली में जी ट्वेंटी के शीर्ष नेताओं की बैठक हुई है, जिसमें अफ्रीकी यूनियन को शामिल करने के बाद G twenty G twenty one हो गया है। अब जी ट्वेंटी वन बराबर उन्नीस देश पहले से जो थे, सत्ताईस देश यूरोपीय यूनियन के और अफ्रीकन यूनियन के पचपन देश, कुल मिला के एक सौ एक देशों का ये संगठन हो गया। इसको आप अच्छे तरह से जानते रहिएगा। कहाँ हुई मीटिंग? तो दिल्ली के प्रगति मैदान में भारत मंडपम में। भारत मंडपम जिसके सामने नटराज की विशाल मूर्ति अष्टधातु की बनी हुई राधा कृष्ण के द्वारा बनाई गई लगाई हुई है। इसमें दो तीन कार्य हुए हैं, जैसे जीबीए की घोषणा की गई भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा। इसमें कहा गया जीबीए का फुल फॉर्म है ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस। इसमें कहा गया कि दुनिया में जो देश है ना वो पेट्रोल में बीस परसेंट एथेनॉल का इस्तेमाल करें, तो इससे पेट्रोल जो हमारे फॉसिल ईंधन है उसकी उपयोगिता कम होगी, उसका उपयोग कम होगा और हमारी पृथ्वी भी हरी भरी होगी। इसको सबने स्वीकार कर लिया है जीबीए। और दूसरा उन्होंने घोषणा किया I M E E C, ये भारत का सीधे यूरोप पहुँचने का रास्ता है। कहाँ से होकर जाएगा? मिडिल ईस्ट हो से। मिडिल ईस्ट मतलब ये गल्फ कंट्रीज जो होती हैं इन्हीं को मिडिल ईस्ट कहा जाता है। मेडिटेरियन सी के ईस्ट में जो देश है, इसका I M E E C का फुल फॉर्म है India Middle East Europe Economic Corridor. इसमें रोड, रेलवे और शिप मैंने सब, और इसके साथ ही साथ बिजली, गैस पाइपलाइन और डिजिटल भुगतान हेतु केबल, मतलब इतनी सुविधा इसमें दी जाएगी, ये सब डेवलप किया जाएगा। इससे चाइना के B R I belt road initiative का काउंटर माना जा रहा है। इसको भी देशों ने इसमें भी रुचि दिखाई है भाई। तो I am और एक जो हुआ Delhi, new Delhi declaration. New Delhi declaration का मतलब होता है नई दिल्ली घोषणा पत्र, जो जी ट्वेंटी के, के भारत की अध्यक्षता में इसको घोषित किया गया। इसको भी सब देशों ने करीब करीब मान ही लिया है।
ये भी मान लिया गया है। और इसमें कौन नहीं आया तो रूस के राष्ट्रपति और चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग और पुतिन नहीं आए थे। बहुत ही सफल आयोजन रहा भारत का। भारत के पास सदस्यता एक दिसंबर 2022 से 30 नवंबर 2023 तक है। अगली सदस्यता जाएगी ब्राजील के पास जो रियो में होगी और वो उसका उन्नीसवां संस्करण होगा। भारत के पास अठारहवां संस्करण है, इसके पहले इंडोनेशिया के पास सत्रहवां संस्करण था। भारत मंडपम शब्द जो है कर्नाटक के एक बसवेश्वर संत थे, राजकवि थे, राजनेता थे, उन्होंने एक अनुभव मंडपम बनाया था, उसी के नाम पर भारत मंडपम, जिसके सामने अष्टधातु की मूर्ति लगाई गई। आइए दूसरा देखते हैं। तो जी ट्वेंटी से और भी मैंने इसके पहले भी वीडियो में डाल दिया है, अब आप जानते रहिएगा इसको। राष्ट्रपति ने किसानों के अधिकार पर पहला वैश्विक सम्मेलन, वैश्विक सेमिनार दिल्ली में पहली बार इसका उद्घाटन किया है राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने। और उन्होंने गुजरात के गांधीनगर में आयुष्मान भव, एक पूरा इसमें मतलब सबके स्वास्थ्य के से संबंधित एक आयुष्मान भव योजना की शुरुआत की है। इसमें सबको कवर किया जाएगा, यूनिवर्सल हेल्थ की बात की जा रही है। और इसकी कब से, सत्रह से सत्रह सितंबर यानी आज, आज मोदी जी का बर्थडे है, सत्रह सितंबर से लेकर के दो अक्टूबर इसको कहा गया है सेवा पखवाड़ा दिवस। इसके दौरान ये गांव के लेवल तक हर व्यक्ति तक स्वास्थ्य से संबंधित सारी जानकारी देगा। तो सेवा पखवाड़ा के दौरान इसको मनाया जाएगा आयुष्मान भव। किसने उद्घाटन किया है? याद रखिएगा राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने। O I L, oil India limited ने 2040 तक जीरो कार्बन हेतु पच्चीस हजार करोड़ निवेश का फैसला किया है, इसको भी आप जानते रहिएगा। उसके बाद पांचवी बार राष्ट्रीय व्हील चेयर रग्बी चैंपियनशिप 2023 को किसने जीता है? महाराष्ट्र ने, ठीक है, इसको भी जानते रहिएगा। और एशियाई खेलों में भाग लेने वाले खिलाड़ियों को 10 लाख की वित्तीय सहायता कौन सी सरकार देने जा रही है? तो याद रखना उड़ीसा गवर्नमेंट देगी, इसको भी जानते रहिएगा। Airbus C two ninety five, C दो सौ पंचानवे विमान की सप्लाई हमारे यहाँ के एयरफोर्स को देना शुरू कर दिया है। इसमें कुल छप्पन विमान लिए जाएंगे, जिसमें से सत्रह का निर्माण स्पेन में होगा, स्पेन में, और बाकी का निर्माण गुजरात के वडोदरा में किया जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप अच्छी तरह से जानते रहिएगा। उत्तराखंड सरकार ने सेवा क्षेत्र में, उत्तराखंड सरकार ने सेवा क्षेत्र के वास्ते नई नीति की मंजूरी दी है, तो इसको भी आप जानते रहिएगा। और G twenty S sustainable finance finance working group की चौथी और अंतिम मीटिंग कहां हुई? ये वाराणसी में संपन्न हो गई है, ठीक है। और कौन सी कंपनी इसको दे रही थी? एयरबस, जानते रहिएगा। अब आते हैं मत्स्ययान। मत्स्ययान क्या है? मत्स्ययान 6000। मत्स्ययान 6000 भारत का पहला समुद्रयान मिशन है। Very very important, super important. Matsya दो छह हजार क्या है अगर आएगा एग्जाम में, तो ये भारत का पहली बार समुद्रयान मिशन है, यानी समुद्र में गहरे, समुद्र में ही तो सारे राज, सारे खजाने छिपे हुए हैं भाई। तो समुद्र के अंदर कितने हमारे तत्व हैं, क्या गहरे, क्या रहस्य है, उसके लिए भारत सरकार ने क्या लॉन्च किया है? मत्स्ययान 6000। इसके अलावा यान माने गाड़ी होता है, यान, यान माने गाड़ी। देखो चंद्रयान भारत ने 3 अभी तक छोड़ा है, इसकी चर्चा ही हो रही है भाई। चंद्रयान 2008 में पहला, 2019 में दूसरा, 2023 में तीसरा। मंगलयान 2013 में भारत ने छोड़ा। सूर्ययान यानी इसको आदित्य एल वन का नाम दिया गया, 2023 में 2 सितंबर को अभी लॉन्च किया गया है। गगनयान, गगनयान क्या है? इसमें भारत सरकार, भारत क्या, इसरो क्या करेगा? इसरो अंतरिक्ष में मानव मिशन है इसका, इसरो का पहला मानव मिशन गगनयान है। इन सबको याद रखिएगा, चंद्रयान, गगनयान और सूर्ययान और मंगलयान और अब मत्स्ययान 6000। ये सारे यान याद रखने मैंने सबको बता दिया है। और जानते रहिए, अंतरिक्ष यात्री जो होते हैं, अमेरिका में अंतरिक्ष यात्रियों को क्या कहा जाता है? एस्ट्रोनॉट। रूस के अंतरिक्ष यात्रियों को कॉस्मोनॉट, लेकिन भारत के अंतरिक्ष यात्रियों को व्योम मित्र कहा जाएगा, जो हमारे यहाँ के जाएँगे व्योम मित्र। वैसे एस्ट्रोनॉट सबसे ज्यादा प्रचलित नाम है, सब लोग एस्ट्रोनॉट माने वो होते हैं जो चंद्रमा पे अंतरिक्ष में जाते हैं। ये एकदम इंपॉर्टेंट है, very very important, super important, learn कर लीजिएगा। न्योमा, न्योमा क्या है भाई? दुनिया का सबसे ऊँचा फाइटर एयरफील्ड जो लद्दाख में बन रहा है। इसका उद्घाटन हमारे यहाँ के रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह ने किया है। और ये बीआरओ बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन बनाएगा और इससे जवाब किसको दिया जाएगा? चीन को। बहुत शैतानी करता है चीन भाई। तो न्योमा याद रखिएगा, दुनिया का सबसे ऊँचा फाइटर, जहाँ जाके जहाज़ उतरेंगे, हमारे लड़ाकू विमान उतरेंगे, अगर ये पूरा एयरफील्ड बन गया तो। इसका उद्घाटन कितने की लागत आएगी इसमें? तो 218 करोड़ में। इसका उद्घाटन कहाँ से किया राजनाथ सिंह ने? जम्मू कश्मीर के देवक ब्रिज से, देवक ब्रिज से इसका उद्घाटन किया है। ठीक है, देखिए जी ट्वेंटी में शी जिनपिंग आए नहीं, तो भारत सरकार ने एक थोड़ा सा कड़ा संदेश भी दिया है कि हम आपसे कम नहीं हैं, आप मत आइए, ठीक है, लेकिन जी अब लद्दाख में हम बना रहे हैं आपके लिए, वहाँ से हम आपको संदेश अच्छा देंगे अगर आपने कुछ हरकत किया तो। वैसे अभी हरकत चाइना ने क्या किया है, उसने अपना न्यू मैप 2023 के नाम से जारी किया है, जिसमें उसने अरुणाचल प्रदेश और अस्काई चिन जो लद्दाख का पार्ट है उसको अपना क्षेत्र उसने बताया। भारत ने आपत्ति दर्ज की है कि आपके मैप बदलने से जगह नहीं बदल जाएगी, न तो सिचुएशन बदल जाएगी। तो चीन ने अभी ये बदतमीजी थोड़ा सा की है। देखिए भारत सरकार उनको सही करेगी भाई, हम ही लोग सही कर देंगे, ठीक है। बस मौका मिलना चाहिए, भारत के सैनिक एकदम तैयार रहते हैं। अगला बदतमीजी करे तो हर तरह से हमें निपटना आता है। आगे वन वीक वन लैब, इस प्रोग्राम को हमारे यहाँ के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री जो है जितेंद्र सिंह ने इसका उद्घाटन कहाँ किया? नई दिल्ली में किया है। और इसको अच्छे से जानते रहे, इसमें क्या किया जाएगा भाई, तो इसमें देश भर के फैले सैंतीस वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद प्रयोगशालाओं का प्रदर्शन किया जाएगा। इसमें वन वीक वन जो हमारे यहाँ वैज्ञानिक लैब है, साइंस लैब है, उनका प्रदर्शन किया जाएगा। नाबार्ड ने यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के साथ किसानों के लिए ओपन सोर्स माने किसानों की आजीविका बढ़ाने के लिए समझौता किया है नाबार्ड ने। नाबार्ड एक बैंक होती है जो किसानों को हर प्रकार की सुविधा, लोन, ऋण ये डायरेक्ट तो नहीं देती है, लेकिन बैंकों के माध्यम से किसानों की सारी सुविधा का कौन ख्याल रखती है, तो नाबार्ड जानते रहिएगा। अगला, भारत के उपराष्ट्रपति ने भा-, भारत के चौरासी ऐसे कलाकारों को जिनकी उम्र 75 वर्ष के ऊपर है, ऐसे कलाकारों को संगीत नाटक अकादमी के पुरस्कार से पुरस्कारित। बहुत बड़ी योजना है भाई, कल उन्होंने किया इसको नई दिल्ली में, सबको पुरस्कार मिला है। कितने लोगों को? चौरासी लोगों को, 75 वर्ष के सब ऊपर हैं। इसके बारे में कुछ और जान लीजिए। इसमें क्या दिया गया है? 1 लाख रुपए का नगद इनाम आजादी के अमृत महोत्सव के स्तर पर, क्योंकि 75 साल के बाद हमने आजादी का अमृत महोत्सव मनाया, तो इनको आजादी के अमृत महोत्सव पर अमृत अवार्ड दिया गया संगीत नाटक अकादमी की तरफ से। और ऐसे लोग हैं जिनको कभी भी कोई अवार्ड नहीं मिला था, ये अपने क्षेत्र के एकदम दिग्गज हैं, 75 साल के ऊपर हैं, और साथ ही अगर ये बीमार होंगे तो इनको 1.5 लाख की वित्तीय सहायता भी दी जाएगी। इसमें 70 पुरुष और चौ-, 14 महिलाएं हैं, ठीक है। इनमें यमुनाम जात्रा सिंह जो मणिपुर के सबसे बुजुर्ग कलाकार हैं, 101 वर्ष के हैं, यमुनाम जात्रा सिंह, और गौरी कुप्पुस्वामी महाभाष्यम चितरंजन, ये दो महिला कलाकार हैं जिनको मृत्यु उपरांत ये पुरस्कार दिया जाए। कौन कौन? गौरू, गौरी कुप्पुस्वामी महाभाष्यम चितरंजन, इनको आप याद रखिएगा। संगीत नाटक अकादमी के अध्यक्ष डॉक्टर संध्या पुरे, संध्या पुरेचा हैं और केंद्रीय कृषि संस्कृति मंत्रालय के द्वारा पहली बार एक तरह से गुमनाम कलाकारों को ये अवार्ड दिया जा रहा है। किसने दिया है? तो उपराष्ट्रपति के द्वारा इन कलाकारों को दिया गया है। कैसे कलाकार हैं चौरासी कलाकार? ये सारे चौरासी कलाकार वो हैं जो 75 साल से ऊपर के हैं। बहुत अच्छा है। हमारे उत्तर प्रदेश के भी, पंजाब के कई राज्यों के कलाकार हैं और उनको ये पहचान दी गई है। निपाह वायरस का भी अभी केस मिल रहा है भाई केरल में, तो जानते रहिएगा निपाह वायरस से होने वाला बहुत खतरनाक बीमारी है और ये विस्तार कर रहा है, तो इसको आप जानते रहिए। कहाँ? केरल के कोझिकोड में। इसका भी कोई इलाज नहीं है, कोई वो नहीं, तो इससे बचाव ही सब कुछ है, तो इस पर सरकार पूरी नजर रखे हुई है। हालांकि कोझिकोड वही इलाका है जिसको पहले कालीकट कहा जाता था, जहां कभी वास्को डी गामा आया था, तो जानते रहिएगा इसको। और हमारे यहाँ के जो उपराष्ट्रपति हैं उन्होंने अंतरराष्ट्रीय बांध सुरक्षा पर अंतरराष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस का उद्घाटन कहाँ किया भाई? राजस्थान के जयपुर में। देखिए अंतरराष्ट्रीय बांध बहुत सुरक्षित, बहुत जिम्मेदारी का काम है। बांधों की सुरक्षा, डैम सेफ्टी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। बिना जैम डैम सेफ्टी के देश बर्बाद हो जाते हैं। अभी एक उदाहरण आपको मैं दे रहा हूं, लीबिया देश। लीबिया देश इस समय चर्चा में है। लीबिया में एक लीबिया एकदम मेडिटेरियन सी के एकदम उत्तरी अफ्रीका का एकदम किनारे वाला देश है, जो मेडिटेरियन सी माने भूमध्य सागर को टच करता है। वहां एक डैनियल तूफान आया था। डैनियल तूफान के बाद वहां बाढ़ और वर्षा भयंकर रूप से हुई, वहां के डैम टूट गए, एक पूरा शहर डेरना, कहते हैं कि बीसों हजार लोग डूब के मर गए लीबिया में। जानते रहिएगा, इसके पहले लीबिया के बगल में अल्जीरिया, अल्जीरिया के बगल मोरक्को में भूकंप आया था और यहाँ बाढ़ से। तो लीबिया जानते रहिएगा एक अफ्रीकन कंट्री है, इसकी राजधानी त्रिपोली है और इसकी मुद्रा लीबियन दिनार है। पॉपुलेशन वहां सड़सठ लाख है, इक्कीस हजार, इक्कीस हजार तो मर गए हैं, बाकी अभी लापता है, चालीसों हजार लोग लापता है। और ये भूमध्य सागर में है और इसके बगल कितने देश हैं इस, किसके? इसके Tunisia, Algeria, Niger, Chad, Sudan, Egypt, ये इसके पड़ोसी देश हैं। तो जानते रहिए डेनियल तूफान आया था, उसके बाद डेरना शहर पूरा बर्बाद हो गया इसका। ये आप डेरना शहर आएगा या डैनियल तूफान, डेरना शहर, तो दोनों डी से हैं, याद कर लीजिएगा। तो अभी अपने यहाँ अंतरराष्ट्रीय बांध सुरक्षा पर अंतरराष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस कहाँ हुआ? जयपुर में। किसने उद्घाटन किया? उपराष्ट्रपति श्री जगदीप धनखड़ द्वारा। विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन को ग्रीन रेलवे स्टेशन का दर्जा दिया गया किसके द्वारा भाई? आईजीबीसी। आईजीबीसी कौन है? Indian green building council. और क्यों दे, क्यों दिया? क्योंकि इसने अपने यात्रियों के लिए पर्यावरणीय और इको फ्रेंडली सेवा हेतु तो यात्रियों को प्रोवाइड किया है। इसको आप जानते रहिए, वेरी इंपॉर्टेंट है। स्टार्टअप इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए आईआईटी कानपुर ने आईसीआईसीआई बैंक के साथ समझौता किया है। जॉर्जिया टीम ने विश्व महिला शतरंज चैंपियनशिप जीतने वाली टीम है। UIDAI global fintech fest 2023 का आयोजन कहाँ हुआ?
U I D U I D A I ने ग्लोबल फिनटेक फेस्ट 2023 का आयोजन भी मुंबई में किया, इसको जानते रहिएगा। और सुब्रत कप अंतरराष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट का आयोजन कहाँ किया गया? ये बेंगलुरु में किया गया, जो राजधानी है कर्नाटक की। सैफ अंडर 16 2023 का खिताब किसने जीता है? तो भारत ने। भारत ने किसको हरा के? बांग्लादेश को। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल का आयोजन कहाँ हो रहा है? गोवा में हो रहा है। अभी इसके मसाल का उद्घाटन वहां के गवर्नर ने किया है। मोक्सी क्या है? मोक्सी नासा का एक यंत्र है जिसने अभी मंगल ग्रह पर क्या बनाया? ऑक्सीजन बनाया है। इसको भी अच्छे से जानते रहिएगा। अब आ जाइए जीआई टैग। अभी हाल ही में कौन कौन से जीआई टैग मिले तो उनको देख लेते हैं। रायगढ़ा साल उड़ीसा के दो प्रोडक्ट को मिला है, रायगढ़ा साल और काला जीरा, कोरापुट का काला जीरा। ये दोनों को जानते रहे। काला जीरा को द प्रिंस ऑफ राइस कहा जाता है, द प्रिंस ऑफ राइस यानी चावल का राजकुमार। इसके बाद चोकोवा चावल असम का है और भद्रवाह राजमा ये जम्मू कश्मीर। इन चार प्रोडक्ट को याद रखिएगा। और सलेम साबुदाना जो तमिलनाडु का था उसको, तीन पांचों को आप याद रखिएगा, एकदम हाल ही में इनको दिया गया है। बर्मिंघम शहर दुनिया का ऐसा शहर है जिसने खुद को दिवालिया घोषित कर दिया गया है। आईएनएस सुमेधा, ये ब्राइट स्टार 2023 जो तीनों सेनाओं की एक्सरसाइज अभी हुई थी मिस्र में कायरो एयरबेस पर, जिसमें कई देशों ने भाग लिया था, भारत ने भी लिया था, तो उसमें आईएनएस सुमेधा ने भारत की तरफ से, नौसेना की तरफ से इसने भाग लिया था। One sun one world one grid, इसका आयोजन अभी नई दिल्ली में किया गया जी ट्वेंटी के ठीक पहले। और world world of arm wrestling में भारत ने कुल 11 पदक जीते हैं, ये भी जानते रहिएगा। 2022 का शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार बहुत इंपॉर्टेंट है। शांति स्वरूप भटनागर का पुरस्कार कितने वैज्ञानिकों को दिया गया? तो 12 वैज्ञानिकों को। अब इनके बारे में जान लीजिए। भारत का सबसे बड़ा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी पुरस्कार, जैसे फिल्म का दादा साहब फाल्के पुरस्कार है, वैसे विज्ञान और प्रौद्योगिकी का भारत का सबसे बड़ा पुरस्कार क्या कहलाता है? शांति स्वरूप भटनागर। ये कौन थे? दो साल के गैप के बाद ये पुरस्कार की घोषणा की गई है। तो ये C S I R, council of scientific and industrial research, council of scientific and industrial research C S I R कहते हैं, के फाउंडर निदेशक थे शांति स्वरूप भटनागर जी। उन्नीस सौ सत्तावन से इसकी स्थापना हुई थी सी एस I R की। और 45 साल के वैज्ञानिक, जो 45 साल के वैज्ञानिक होते हैं उन्हीं को शांति स्वरूप भटनागर मिलता है, उसके ऊपर वालों को नहीं दिया जाता है। और इसमें 5 लाख रुपए राशि दी जाती है। और शांति स्वरूप भटनागर ये जो थे, इनको the father of research laboratories in India कहा जाता है, the father of research laboratories in India. और यूजीसी के ये पहले चेयरमैन भी थे, यूजीसी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के पहले चेयरमैन थे शांति स्वरूप भटनागर। बहुत महान व्यक्तित्व था भाई, तो इन्हीं के नाम पर ये पुरस्कार दिया जाता है। कितने वैज्ञानिकों को दिया गया? बारह वैज्ञानिक। कितने साल बाद? दो साल के गैप के बाद।
ठीक है, बीसीसीआई ने वर्ल्ड कप 2023 को का गोल्डन टिकट, गोल्डन टिकट किसको दिया है? अमिताभ बच्चन को, याद रखिएगा। ठीक है, अमेरिका ने 3 सितंबर को सनातन धर्म भाई घोषित कर दिया है, 3 सितंबर को सनातन धर्म। ठीक है, और विश्व का सबसे अच्छा देश स्विट्जरलैंड को चुना गया है। विश्व का सबसे लोकप्रिय नेता मोदी जी को एक कंसल्टिंग फर्म ने, मॉर्निंग कंसल्ट फर्म ने इसको सर्वेक्षण किया है, सबसे लोकप्रिय नेता है भाई मोदी जी। और दूसरा, दिल्ली मेट्रो ने पर्यटक स्मार्ट कार जारी किया है। आईसीसी पुरुष क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 का प्रायोजक कौन बना? सुपर इंपॉर्टेंट है, टाटा एंड महिंद्रा कंपनी बनी हुई है। भारत सरकार ने उज्ज्वला योजना को 3 वर्ष यानी 2026 तक बढ़ा दिया है। उज्ज्वला योजना वही जिसमें गरीब परिवार को मुफ्त में गैस सिलेंडर दिया जाता है, गैस कनेक्शन दिया जाता है, याद रखिएगा इसको। हैदराबाद भारत का पहला सोलर रूफ साइकिलिंग ट्रैक वाला शहर बना है जिसको मिला है ये। प्रज्ञान ने अभी कौन सा तत्व खोजा था भाई? प्रज्ञान वही रोवर है जो चाँद पर चंद्रयान थ्री के साथ गया था, तो उसने सल्फर खोजा है। ताइवान की राजधानी ताइपे में पहला हिंदू मंदिर का उद्घाटन किया गया है, very important. Udhampur railway station का नाम बदलकर शहीद captain Tushar Mahajan railway station कर दिया गया। शहीद कैप्टन तुषार महाजन रेलवे स्टेशन का नाम कर दिया गया है। उतकेला हवाई अड्डे का उद्घाटन अभी उड़ीसा में किया गया है, किसके द्वारा? तो हमारे यहाँ जो नागरिक उड्डयन मंत्री हैं ज्योतिरा राव ज्योतिरादित्य सिंधिया। ठीक है, ये आप जानते रहिएगा। अब यहां पर आ जाते हैं यशोभूमि, इसका उद्घाटन आज मोदी जी ने, अभी देखिए टाइम कितना हुआ है, तो, तो आज इसका उद्घाटन कहाँ होगा? दिल्ली के द्वारिका में एशिया का सबसे बड़ा, क्या है भाई ये? एशिया का सबसे बड़ा ये कन्वेंशन सेंटर है। कन्वेंशन मतलब जहां मीटिंग मीटिंग होगी, विश्व की सारी मीटिंग, बहुत बड़ी क्षमता वाला है ये। इसका नाम है IICC, India International Convention and Expo Centre. इसका उद्घाटन आज मोदी जी करेंगे दिल्ली के द्वारिका में। वहां से मेट्रो ट्रेन भी जाएगी। विश्व का नंबर एक का, इसको दूसरा प्रगति मैदान भी कहा जा रहा है, क्योंकि भारत मंडपम कहाँ है? प्रगति मैदान में है, वो 123 एकड़ में है, जबकि यशोभूमि एक दो सौ इक्कीस एकड़ में बना है। ये पूरी तरह से 2025 तक कंप्लीट हो जाएगा। इसके पहले फेज का उद्घाटन आज मोदी जी करेंगे। और यहीं पर से Modi ji PM Vishwakarma, PM Vishwakarma scheme योजना को लॉन्च करेंगे, जिसमें 18 कारीगरों और शिल्पकारों को क्या दिया जाएगा? मतलब 18 प्रकार के शिल्पकारों को, उनको, उनके बारे में ये योजना है हमारे देश में, जिसमें लोहार, सुनार, कुम्हार सब आते हैं, यहाँ तक कि ये पत्तल वत्तल बनाने वाले सब आ जाएंगे। 18 प्रकार के शिल्पकारों को इसमें, नाव बनाने वाले, जाल बनाने वाले, इसमें क्या है, 18 प्रकार के कारीगरों और शिल्पकारों को 3 लाख रुपए का बिना गारंटी का ऋण दिया जाएगा। ये 13,000 करोड़ रुपए से शुरू की जाने वाली आज योजना है और बहुत इंपॉर्टेंट है। इस पर मैं छोटा सा शॉर्ट वीडियो बाद में बना दूंगा। आज इतना ही जान लीजिए कि यहीं से आईसीसी से, आईआईसीसी से ही इसका पीएम विश्वकर्मा योजना की शुरुआत हो जाएगी भाई। तो ये रहा आज का यशोभूमि, याद रखिएगा यशोभूमि द्वारिका में दिल्ली के है, ठीक है, द्वारिका में दिल्ली के। और मंड भारत मंडपम कहाँ है? दिल्ली के प्रगति मैदान में, ठीक है, इसको भी आप अच्छे से। अब आइए पर्सन इन द न्यूज जल्दी से देख लेते हैं। किरण जॉर्ज भाई ये कौन है? बैडमिंटन, भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी जिन्होंने इंडो, इंडोनेशिया मास्टर्स 2023 को जीता है। 2023 को जीता है। कहाँ हुआ था ये? ये सुमात्रा के मैदान में आयोजित हुआ था। इन्होंने जापान के कुताकासाही को हराकर ये जीता है, ठीक है। मदन लाल रैगर ये कांगो गणराज्य में, कांगो एक देश है, वहां भारत के राजदूत बनाए गए हैं, याद रखिएगा। हरमनप्रीत कौर भारतीय महिला क्रिकेटर 2023 टाइम 100 नेक्स्ट सूची में शामिल हो गई हैं। जोशीत रंजन सिकदर ये भारतीय सौर ऊर्जा निगम के निदेशक वित्त नियुक्त किए गए हैं, जोशीत रंजन सिकदर। गोपाल बागले ऑस्ट्रेलिया में भारत के उच्चायुक्त बनाए। उच्चायुक्त और राजदूत में थोड़ा अंतर होता है। उच्चायुक्त उन देशों में है जहां पर हमें, जहां पर इंग्लैंड ने कभी शासन किया था, जैसे पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया, ये सब। इन सब देशों में जो जाएंगे भारत के जो होते हैं राजदूत, उनको उच्चायुक्त कहते हैं। बाकी देशों में राजदूत कहलाते हैं। तो गोपाल बागले को याद रखिए। विराट कोहली सबसे तेज तेरह, तेरह हजार रन बनाने का रिकॉर्ड इन्होंने दो सौ सड़सठ पारी में किया। इन्होंने क्रिकेट के भगवान सचिन तेंदुलकर का रिकॉर्ड तोड़ दिया है भाई। कोको गॉफ ये यूएस की 19 साल की टेनिस खिलाड़ी हैं जिन्होंने यूएस ओपन 2023 का महिला एकल खिताब जीता है। ये इनका पहला grand master, grand slam title है। ग्रैंड मास्टर नहीं, ग्रैंड मास्टर तो शतरंज में होता है, ग्रैंड स्लैम टेनिस में होता है। दोनों ये भी पूछा जाता है, जानते रहिएगा। ओके, इन्होंने बेलारूस की अरीना सबालेंका को हरा के ये जीता है। फिर उसके बाद है नोवाक जोकोविच, सर्बिया के स्टार टेनिस खिलाड़ी। इन्होंने चौथा यूएस ओपन 2023 का पुरुष एकल का खिताब जीता है। किसको हरा करके भाई? तो इन्होंने हराया था डैनियल मेदवेदेव को हरा करके ये जीता है। 2008 में नोवाक जोकोविच ने फ्रांस के जोविलफ्रेड सोंगा को हराकर पहला खिताब जीता था। ये नोवाक का चौबीसवां ग्रैंड स्लैम है। कितना है भाई? चौबीसवां, याद रखिएगा।
चौबीसवां ग्रैंड स्लैम है इसका। टीवी नरेंद्रन, ये कौन है भाई? टाटा स्टील लिमिटेड के एमडी व सीईओ पाँच वर्षों के लिए पुनः नियुक्त हुए हैं। TV Narendran Tata steel limited के एमडी व सीईओ पाँच वर्षों के लिए पुनः नियुक्त। और एक चीज और जान लीजिएगा, यूएस ओपन के पुरुष युगल का खिताब राजीव राम अमेरिका के हैं और जोरसिल, जोरसिल, जोरसे लिसबरी ने जो इंग्लैंड के हैं जीता है ये युगल खिताब। मीता वासिष्ठ, ये हरियाणा गवर्नमेंट ने फिल्म एवं इंटरनेट काउंसिल के इनको अध्यक्ष चुना है भाई हरियाणा गवर्नमेंट ने। अजीत निनन मशहूर कार्टूनिस्ट है, इनका निधन हो गया अजीत निनन का। संदीप बख्शी आईसीआईसी बैंक के एमडी व सीईओ बनाए गए हैं, याद रखिएगा। Doctor Sanjay Mishra doctor A M Gokhale पुरस्कार विजेता इनको घोषित किया गया, इन्होंने पाया है इस पुरस्कार को। डॉक्टर ए एम गोखले पुरस्कार डॉक्टर संजय मिश्रा को दिया गया। डेनिस फ्रांसिस संयुक्त राष्ट्र के अठहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष बने हैं डेनिस फ्रांसिस। और डेनिस ऑस्टिन ये पावर पॉइंट के सह निर्माता, पावर पॉइंट जो होता है उसके सह निर्माता थे, इनका भी निधन हो गया। Lokesh Suji international e sports federation के ये सदस्य बनाए गए हैं लोकेश सूजी, ये भारतीय हैं, इनको भी जानते रहिएगा। माधुरी पटेल मिसेज यूनिवर्स 2023 बनी है ये मिसेज यूनिवर्स, एक मिस यूनिवर्स होता है, एक मिसेज यूनिवर्स होता है, ये बनी है माधुरी पटेल। और धीरेन्द्र ओझा केंद्रीय संचार ब्यूरो सीबीसी के महानिदेशक नियुक्त हुए हैं। तो ये था आज का पुरस्कार, आज का CURRENT AFFAIRS। इसमें दो तीन बातें और हम बता सकते हैं आपको, जैसे एक याद रखिएगा राजेश नंबियार नैसकॉम के अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं। आर रवि कन्नन, आर रवि कन्नन ये आसाम के मशहूर कैंसर चिकित्सक हैं जिनको रेमन पुरस्कार 2023 का दिया गया है। Satyajit Majumdar doctor VG Patel memorial award 2023 का सम्मान इनको दिया गया है आंट्रप्रेन्योरशिप और उद्यमशीलता को बढ़ावा देने के लिए, ठीक है। और मालिनी राजूरकर ये प्रसिद्ध हिंदुस्तानी गायिका हैं जिनका निधन हो गया है बयासी वर्ष में हैदराबाद में, ग्वालियर घराने से इनका संबंध है, ठीक है। और जयंत महापात्रा प्रख्यात साहित्यकार व कवि जिनका पंचान वर्ष, पंचान वर्ष की आयु में निधन हुआ है, जयंत महापात्रा। और इसमें है भैया महेंद्र सिंह धोनी स्वराज ट्रैक्टर के ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किए गए हैं। और Praveen Anjana Miss International India 2023 की च-, च-, बनी है और अगस्त में मिस डिवाइन ब्यूटी 2023 इन्होंने जीता था, ठीक है। और कुछ हमारे थे के राजाराम गुजरात में I F S C A अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण के अध्यक्ष बने हैं के राजा रमन। यल कांथा राव खान मंत्रालय के नए सचिव। नीरज मित्तल दूरसंचार विभाग में सचिव नियुक्त, ठीक है, राजा रमन के स्थान पर। तो आप इनको जानते रहिएगा।
और इसी के साथ हम यहाँ पर एन वलारमथी, ये इसरो की वो महिला वैज्ञानिक हैं जो काउंटडाउन करती थी और इनका भी निधन हो गया है। तो इसी के साथ आज की इस क्लास को हम यहीं पर एंड करेंगे और आप इसको अच्छे से पढ़िए, बार-बार सुनिए और हर बार सुनिए। मैंने इसमें बहुत सारी चीज़ें आपको बताने की कोशिश की है कम समय में। ये ऐसा सुपर कलेक्शन है जो आपको देगा श्योर सिलेक्शन। इसी के साथ अगर पसंद आए तो आर के सिंपल क्लासेस को आप लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट जरूर करिएगा। Till then good bye, thank you very much.